दोस्तों आज हम आप के लिए लेकर आए हैं लॉंग के फाइदे अगर आप सरवी कमजूरी के सिकार हैं तो यह वीडियो आपके काम आ सकती हैं इसमें हम आपको लॉंग खाने का तरीका और सही समय के साथ साथ इसके फाइदों के बारे में जनकारी देंगे लॉंग के वैसे पूर्षी और जिंक पाई जाते हैं तो सरीर की इंटी को बढ़ाते हैं और विमारियों से लटने की छंपा कभी कास करते हैं हर देन तीन से चार लोंग को आप दूद में मिलाकर पीए या फिर ऐसे ही चबा कर खाएं इस पर्म काउंट बढ़ाएं दूद में लोंग मिलाकर नेमित रुप से पीने से पूरुसों में इस्पर्म काउंट बढ़ता है इसके साथ ये सेक्स्वल कापसिटी को भी बढ़ाती है आप एक गिलास दूद में आधा चमस लोंग का पाउडर मिलाएं और उसका सिवन करें दात दर्द से दिलाए राहत लोंग का इस्तमाल दात दर्द से आराम पाने के लिए भी किये सकता है लोंग में एंटी बक्रियल गुन होते हैं जो दातों से बक्रिया को दूर करने में हेल्प करते हैं दातों में दर्द होने पर आप लोंग करते लगाएं या फिर लोंग क दातों के नीचे दबाएं आपको बहुत जल्द आराम मिल जाएगा गले का खरास करे दूर खासी या गले में खरास हो रही हो तो भी लॉंग राहत देता है लॉंग को दातों के नीचे दबा कर रखने से इसका रस धीर धीरे गले में जाता है और खरास से राहत देता है लॉ प्रेशर भी कंट्रोल में रहता है और सर्जी का इस्टेमिना भी बढ़ता है दोस्तों आपको यह जाना देरी है कि एक दिन में आप कितना लॉंग खा सकते हैं लॉंग अपनी आप में और सधीय गुण से भरपूर होता है इसलिए दिन में किवल दो लॉंग की कली खाने भर से ही आपकी कभी मर्या ठीक हो सकती है अब आई आपको बता दें कि लॉंग कब खाना चाहिए अगर खाली पेट लॉंग को खाया जाए तो या सफेद रखत को सिकाओं को बढ़ाने में हेल्प करती है और हमारी प्रतिर अच्छा पनाली को बेहतर बनाती है अगर आपके द सुक्सान भी होते हैं अगर अधिक मात्रा में लॉंग का इस्तेमाल किये जाए तो आखों में जालन जैसी समस्या हो सकती है इसकी अलावा गर्ववति और अस्तंतान करने महलाओं और लीबर की समस्या वाले लोगों को स्वास्थ्य समस्याओं से बचने के लिए लॉंग का सेवन नहीं करना चाहिए लॉंग का ज्यादा सेवन आपके खोन को पतला कर सकता है जो हां निकारक है थैंक्स फार वाचिंग